Hello friends, स्वागत करता हूं मैं आप सभी लोगों का एक नए वीडियो में। आज हम लोग बात करेंगे UPPSC की। इसमें मैं आप सभी लोगों को कुछ स्टेप बताऊंगा, कुछ सुझाव दूंगा, जिससे क्या होगा कि आप लोग अपने तैयारी को और अच्छा बना पाएंगे और चीज़ों को विधिवत तरीके से आप लोग समझ पाएंगे कि कैसे पढ़ना है और क्या करना है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आप सभी लोग को बता दूं कि UPPSC जो होता है ये खुद बताता है कि अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो कैसे लेना है। ये कोई भी स्टेट वाले हों वो इसको देख सकते हैं इस वीडियो को। जैसे मान लीजिए आपका बिहार पीएससी हो गया, ठीक है, बीपीएससी हो गया, ठीक है, और इसके अलावा आपका जैसे मध्य प्रदेश का पीएससी हो गया, एमपी पीएससी हो गया, ठीक है। तो ये सारे जो है ये आपको स्टेट को डिनोट करता है और ये पीएससी को डिनोट करता है, ये आपका स्टेट बताता है, ये पीएससी डिनोट करता है। कोई भी हो, जैसे ये बिहार पीएससी हो गया, ये एमपी पीएससी हो गया, मध्य प्रदेश पीएससी और ये आपका UPPSC हो गया। तो UPPSC मतलब यूपी मतलब उत्तर प्रदेश। और पीएससी आपको क्या बताता है कि आपको अंदर तीन क्वालिटीज होनी चाहिए तभी आप इसमें सिलेक्शन ले पाएंगे। नंबर एक, पी फॉर पेशेंस, ठीक है, पेशेंस होना चाहिए। इसके अलावा आपको जो है इसमें पूरा खेल होता है सिलेबस का और आपके कॉन्सेप्ट्स का, ठीक है। यानी कि अगर हम लोग देखें तो आप लोगों के अगर अंदर पेशेंस है और आप सभी लोग सिलेबस पूरा कवर कर रहे हैं और सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर आप कॉन्सेप्ट्स बना रहे हैं तो आपको UPPSC में जाने से कोई नहीं रोक सकता। आप 100% एसडीएम, सीओ या फिर अच्छे पद पे आसीन होंगे, कोई इशू नहीं आने वाला। लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है, पेशेंस होना चाहिए आपके अंदर। पेशेंस के अलावा आपको सिलेबस पे अच्छी पकड़ होनी चाहिए और उसी के अकॉर्डिंग आप अपने कॉन्सेप्ट डेवलप कर लें, चीज़ों को कैसे पढ़ना है ये सारी चीज़ें आप लोग समझ लें तो आप बड़ी आसानी से जो है इस एग्ज़ाम को crack कर पाएंगे। अब देखिए, किसी भी एग्ज़ाम में सिलेक्शन लेने के लिए आपको अपना 100% देना होता है और ये 100% कहाँ से आता है वो भी मैं आप लोगों को डिस्क्राइब कर दूं। इसमें से आपका 25% क्या रहता है, सही दिशा में जो है प्रयास करने से और सही मार्गदर्शन से, ठीक है, सही दिशा में प्रयास करना और सही मार्गदर्शन, ठीक है, सही मार्गदर्शन। तो ये दो चीज़ें अगर आपके पास हैं तो 25% आप ऐसे ही कवर कर लेंगे और बाकी का 25% आपका सिलेबस, ठीक है, सिलेबस हो गया और कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। जब आप सिलेबस और कॉन्सेप्ट पे वर्क करेंगे तो ये 25% आपका कवर हो जाएगा और बाकी का बचा 25% तो ये आपका हार्डवर्क, ठीक है, हार्डवर्क और आपका पेशेंस।
ठीक है, इन दोनों पे निर्धारित रहता है। ठीक है, यहाँ से आपका पचहत्तर परसेंट हो गया और जो बाकी का पच्चीस परसेंट बचा तो ये आपका जो है लक पे डिपेंड करता है। अब लक की बात मैंने क्यों की यहाँ पे, लक का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए आप एग्ज़ाम देने गए और पेपर आपके मन मुताबिक आ गया, वो सारे प्रश्न आ गए जो आपने पढ़े हुए थे, या फिर आपने कोई तुक्के लगाए या गेस किया किसी क्वेश्चन को आंसर को और वो सही हो गया, तो ये आपका लक का फैक्टर पच्चीस परसेंट काम करता है। नो डाउट लक मायने नहीं रखता है, बस हार्डवर्क ही से सब हो जाता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लक आड़े आ ही जाता है। इस प्रकार से आप हंड्रेड परसेंट जो है अपना देते हैं, फिर आपको सरकारी नौकरी या फिर आप कोई भी एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं उसमें आपको सिलेक्शन मिलता है। एक विकल्प और है, आप अपने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जैसे मोबाइल हो गया, टीवी हो गया, लैपटॉप हो गया, सारे किनारे रख दो, ठीक है, दस से बारह घंटे प्रयास करो और वो भी किसी एथेंटिक बुक के साथ में, निश्चित सफलता मिलेगा, सफल आप ज़रूर होंगे, लेकिन थोड़ा सा समय लगेगा। लेकिन वहीं अगर आपको प्रॉपर गाइडेंस मिल गया तो कम समय में आप सफल हो जाएंगे। बात को समझ रहे हैं ना, प्रॉपर गाइडेंस और प्रॉपर बुक्स, प्रॉपर नोट्स, ये सारे रिक्वायर्ड होते हैं एक जल्दी से और कम समय में सिलेक्शन लेने के लिए, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग मैंने कुछ स्टेप्स बताए हैं इस वीडियो में, वो जब आप देखेंगे और उन पे आप वर्क करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। तो आइए देखते हैं वो स्टेप्स। देखिए स्टेप नंबर वन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे मैंने लिख रखा है मे के प्रॉपर डायरी, ठीक है। ये डायरी ऐसी चीज़ होगी जो शुरू से लेकर के आपके सिलेक्शन तक आपके पास होगी। सबसे पहला काम आपको इसमें क्या करना है, सबसे पहला काम आपको करना है कि सबसे पहले आप लोग सिलेबस को पढ़ेंगे और खुद से इस डायरी में नोट करेंगे, ठीक है। और दूसरा, जब आप स्टडी करेंगे और टॉपिक्स कवर करेंगे, जो कवर होते जाएं उन्हें आप हाईलाइट कर दीजिएगा इसी डायरी में, ठीक है। और फिर जब आप उनका रिवीजन कर लें तो उनको मार्क कर दीजिएगा। क्लियर है? ये तीन काम आपको समझ में आ गए। चौथा काम आपको ये क्या क्या करना है, इसके बाद में उसके आप लोगों को शॉर्ट नोट्स बना लेने हैं। जब आपके शॉर्ट नोट्स बना लें तो फिर उन्हें एक बार दूसरे कलर से मार्क कर दें या फिर उन्हें काट दें कि ये सारे जो है फिनिश हो गए हैं, ठीक है। और ये शॉर्ट नोट्स आपके जो है एंड तक काम आने वाले हैं, बाकी कुछ साथ नहीं जाएगा एग्जाम पेपर में। ये जो शॉर्ट नोट्स होंगे ये आपके ब्रेन में रहेंगे और वहाँ एग्जाम में बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है। तो एक प्रॉपर डायरी आपको बनानी है, ये चीज़ आप लोग नोट कर लीजिए। और जो जो वर्कआउट आप करते जा रहे हैं, जो फिनिश होता जा रहा है, अपना जो आपका स्टडी जितना आप कंप्लीट करते जा रहे हैं, चीज़ों को रिवाइज करते जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें डायरी में मेंशन करें और डेली उस डायरी को देखें कि अभी मैंने कितना कंप्लीट कर लिया और कितना बाकी है। यकीन मानिए ये डायरी आपको जो है सक्सेस के पथ पर ले जाएगी। स्टेप टू की अगर हम लोग बात कर लें तो स्टेप टू में आप लोगों को क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखना है, ठीक है। पी वाई क्यू आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये सबसे महत्वपूर्ण है आपकी सफलता के लिए। लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ने का भी एक तरीका होता है। जैसे मान लीजिए मैं अभी आपसे पूछ लूँ कि आप उस शासक का नाम बताओ ठीक है, आपको उस शासक का नाम बताना है जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा अपने शरीर का त्याग किया था। मैंने पूछा उस शासक का नाम बताओ जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा अपने शरीर का त्याग किया था। और सपोज करिए मैं आपको ऑप्शन में दे रहा हूं ए, बी, सी और डी, इन चार ऑप्शन दे रहा हूं। पहले ऑप्शन में मैं आपको दे रहा हूं बिंदुसार, ठीक है। सेकंड ऑप्शन में मैं आपको दे रहा हूं अशोक, क्लियर है। थर्ड ऑप्शन में मैं आपको दे रहा हूं हर्षवर्धन, ठीक है, हर्षवर्धन दे दिया मैंने थर्ड ऑप्शन में। और फोर्थ ऑप्शन में आपको दे रहा हूं चंद्रगुप्त, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य, क्लियर है। मैंने आपसे पूछा है कि उस शासक का नाम बताओ जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा अपने शरीर का त्याग किया था। अब इस क्वेश्चन का उत्तर देने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस टॉपिक से पूछा गया है, ठीक है, और इन चारों ऑप्शन के बारे में पता होना चाहिए कि इन लोगों का साम्राज्य क्या था, कैसे इन लोगों ने क्या किया, राज किया, क्या क्या इनकी नीतियाँ थी, सारी चीज़ पता हुई तब जाके आप ऑप्शन डी पे आ पाओगे कि चंद्रगुप्त मौर्य सही जवाब है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या है, उसके लिए आपको करना है कि आप सिलेबस उठाओ और उसमें से एक टॉपिक मार्क करो और उसको पढ़ने से पहले जो टॉपिक आपने मार्क किया है उसको पढ़ने से पहले उस टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करिए और फिर टेक्स्ट बुक लेकर के उस टॉपिक को पढ़िए, ठीक है। और जब आप उस टॉपिक को पढ़ेंगे तो उस टॉपिक की इंपॉर्टेंस आपको समझ में आने लगेगी। जो जो चीज़ें आपको ज़रूरी लगें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग उन्हें आप लोग वहाँ पे मार्क कर लें, ठीक है। जब आप उन्हें मार्क कर लेंगे तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा शॉर्ट नोट्स बनाना, तो वो आपके बहुत काम आने वाला है। तो एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, प्रॉपर आपको वन बाई वन पढ़ना है। आपने कोई बुक देखी होगी तो बुक में क्या रहता है, एक सीक्वेंस होता है, प्रस्तावना से शुरू करके जो है पूरा कंटेंट होता है कि पहले ये आए, फिर उनके बाद ये आए, फिर उनके बाद ये, मतलब एक एक दूसरे से चैप्टर जो है कनेक्टेड होते हैं। राइटर खुद डिसाइड करता है ना कि ये चैप्टर पहले नंबर पे होना चाहिए, ये चैप्टर सेकंड नंबर पे आना चाहिए, ये चैप्टर थर्ड नंबर पे आना चाहिए। तो वो क्यों डिसाइड करता है ऐसा? क्योंकि सब चीज़ें एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होगी। तो जो सिलेबस का आप उठाओ तो स्टार्टिंग से उठाओ और बिल्कुल कॉन्सेप्ट पकड़ के उसको पढ़ो। पहले पीवाईक्यू करो, फिर टेक्स्ट बुक से पढ़ो और फिर जो चीज़ें इंपॉर्टेंट लगे उन्हें मार्क करो और उसके शॉर्ट नोट्स बनाओ, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? चलिए स्टेप थ्री देख लेते हैं। स्टेप थ्री में मैं आपको सिर्फ एक सजेशन देना चाहूँगा, फॉलो ओनली एथेंटिक बुक्स, ठीक है। आप कूड़ा मार्केट से मत बटोरिए, ज़्यादा बुक्स फॉलो करने से बचिए, बस आपको कुछ ही सेलेक्टेड बुक्स फॉलो करनी है। सेलेक्टेड बुक्स कहने का मतलब जो एथेंटिक बुक्स हैं उनको फॉलो करनी है। जैसे मैं अगर आपको सजेशन दूं, जैसे मैं कहूँ एशियंट आपको पढ़ना है, ठीक है, तो एशियंट के लिए मैं आपको बताऊंगा कि आप आर एस शर्मा जी से पढ़िए, ठीक है। आर एस शर्मा जी एशियंट हो गए। मिडिवल की बात अगर कर लें ठीक है, तो मिडिवल के लिए मैं आपको बताऊंगा सतीश चंद्रा से पढ़ लीजिए, ठीक है, सतीश चंद्रा जी हो गए। जैसे जागृफी की बात करें, ठीक है, ठीक है, जागृफी आपको अगर मैं बताऊं तो जागृफी के लिए मैं आपको कहूँगा कि महेश वर्णवाल जी को फॉलो करिए, ठीक है, महेश वर्णवाल, ठीक है। तो ये जो बुक्स हैं ये एथेंटिक बुक्स हैं, ठीक है, इस टाइप की बस एथेंटिक बुक ही फॉलो करिए, बस इन्हीं बुक को आपको कई बार पढ़ना है, इतना बहुत है। अगर आप बहुत सारी बुकों में उलझ जाएंगे तो फिर आप पढ़ नहीं पाएंगे, ठीक है, आप अपने कॉन्सेप्ट से भटक जाएंगे। वेल, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आपको एक बुक लिस्ट प्रोवाइड करूं इन एथेंटिक्स बुक्स की, तो आप मेल या कमेंट मुझे कर सकते हैं, मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं। स्टेप फोर की अगर हम लोग बात करें तो सबसे ज़रूरी स्टेप है मेक शॉर्ट नोट्स, ठीक है। शॉर्ट नोट्स क्या रहता है, ये आपके ब्रेन में स्थापित हो जाता है और आप जो चीज़ें या टॉपिक पढ़ते हैं उसके शॉर्ट नोट्स बनाना आप लोग अभी से सीखिए, ठीक है। बड़े बड़े टॉपिक्स को कम से कम शब्दों में समेटना सीखिए। इसमें आप सभी को जो मिस्टेक्स करते हैं वो ये है कि जो चीज़ें आप लोगों को पता होती हैं आप उसे भी लिख लेते हैं। शॉर्ट नोट्स का मतलब ये नहीं कि जो चीज़ें आपको पता आप उन्हें भी नोट कर लें। देखिए, जो चीज़ें पता है वो तो आपके ब्रेन में पहले से ही है, आपको वो चीज़ें रखनी है जो आपको एग्ज़ाम हॉल तक ले जाना है। तो इसलिए शॉर्ट नोट्स में कूड़ा बिल्कुल मत भरिए, जो चीज़ें ज़रूरी हैं उन्हीं को आप उनमें नोट रखिए करिए, ठीक है। और याद रखिए रिवीजन के टाइम पे ये शॉर्ट नोट्स ही आपके काम आते हैं, क्योंकि फिर आप टेक्स्ट बुक उठाएंगे, पीवाईक्यू उठाएंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन शॉर्ट नोट्स उठाएंगे तो उससे आप बहुत जल्दी रिवीजन कर पाएंगे। इसीलिए किसी भी प्रकार का कूड़ा, कूड़ा समझ रहे हैं ना आप लोग, मतलब ऐसी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट नहीं है वो अपने शॉर्ट नोट्स में बिल्कुल मत रखिए, उनको होना ही नहीं है उसमें। और आपके शॉर्ट नोट्स में बस वही मटेरियल होना चाहिए जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट लगता है, ठीक है। शॉर्ट नोट्स अगर आप लोग बना लेते हैं तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं बना पाते हैं तो आप कमेंट करिएगा या ईमेल करिएगा, तो मैं आपको उसकी भी टेक्निक बताऊंगा कि शॉर्ट नोट्स कैसे आपको बनाना है। स्टेप फाइव देख लेते हैं। तो स्टेप फाइव की अगर हम लोग बात करें तो ये भी बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन ये आपको क्या करना है, attempt more mock test. Mock test का रोल बहुत अलग होता है। जैसे आप किसी एग्ज़ाम सेंटर में गए तो पहले, जैसे मैं आपसे एक सिंपल सी बात कहूँ, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना क्या होता है, खुद को तैयार करना, खुद को प्रिपेयर करना, ये बहुत ज़रूरी है। चाहे वो कोई एग्ज़ाम हो या फिर कोई जंग, अगर आप तैयारी से नहीं गए तो आप हार जाएंगे, ठीक है। आप सिंपल सोचिए, जब एक आदमी शादी करता है तो शादी करने के लिए कितनी प्रिपरेशन करता है, ठीक है। भाई ये तेल है, ये मैन है, ये आपका जो है क्या होता है, अरे उसको मैं भूल जाता हूँ, एट होम है, ठीक है। ये इतनी सारी चीज़ें प्रिपेयर करता है एक छोटी सी शादी के लिए, फिर एग्ज़ाम के लिए क्यों नहीं कर सकते भाई, उससे तो आपका भविष्य बनने वाला है ना।
एग्ज़ाम के लिए आप तैयारी करिए। आपको ढेर सारे पैटर्न के अकॉर्डिंग मॉक टेस्ट लगाने हैं, वो भी टाइम का अलार्म लगा करके, ठीक है। समय का बहुत ध्यान रखना है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, किसी अच्छे इंस्टीट्यूट के मॉक टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं या फिर कोई क्वेश्चन बुक टाइप के ले आ सकते हैं। उस बुक को ला करके आपको अलार्म लगा करके जो है उसे सॉल्व करना है। सॉल्व करने से ही काम नहीं चलेगा, उसके बाद में आपको सॉल्व किए गए पेपर की समीक्षा करना है, ठीक है। समीक्षा करना जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। अगर आप समीक्षा नहीं कर रहे हैं तो समझ लीजिए आपके मॉक टेस्ट देना बेकार है। अब समीक्षा कैसे करना है मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। समीक्षा ऐसे करना है, जो प्रश्न आपके गलत हुए हैं उसके लिए आप एक अलग से कॉपी बनाइए और उन्हें नोट करिए, ठीक है, और उनके सल्यूशन भी लिखिए, ठीक है। ये सारे काम आपको एक अलग कॉपी में करने हैं। और आपको जब जैसे मान लीजिए आपने दस मॉक टेस्ट दिए और उसमें आपके जो है करीब बीस से पच्चीस क्वेश्चन गलत हुए, तो आप बीस से पच्चीस क्वेश्चन लिखिए और उनके टॉपिक डिवाइड करिए और उनके सल्यूशन लिखिए। और प्रत्येक संडे को आप समय निकालिए और उस कॉपी में लिखे गए प्रश्नों और उनके आंसर्स को रिवाइज करिए। जितना ज़्यादा आप मॉक लगाएंगे उतना ज़्यादा आप अपने कमज़ोर सेक्शंस और मजबूत सेक्शंस की जानकारी को प्राप्त कर पाएंगे। और जितना ज़्यादा आप अपने कमज़ोर सेक्शन और मजबूत सेक्शन को जानेंगे उतना ज़्यादा आप लक्ष्य के पास पहुंचते जाएंगे। एक समय ऐसा आएगा कि चीज़ें आपको रिकॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप प्रश्न देखेंगे, भले ही आपने उस प्रश्न को ना पढ़ा हो या उसका उत्तर ना पता हो, लेकिन आप इस स्थिति में होंगे कि आप सही विकल्प का चयन कर सकें, ठीक है। जब चीज़ें आप उसके आसपास से गुजरे होंगे ना उस प्रश्न के, तो आप इस स्थिति में स्थिति में होंगे कि आप चीज़ें बता पाएंगे कि भाई ये विकल्प नहीं हो सकता तो ये वाला होना ही होना है, ठीक है। इसी को कहते हैं magic, magic of hard work. तो अगर आपको मैजिक ऑफ हार्डवर्क देखना है तो उसके लिए आपको हार्डवर्क करना है, ठीक है। और करने के लिए कोई मुहूर्त नहीं होता है। आज और अभी से ये वीडियो देखने के बाद में आप डायरी मेंटेन करना शुरू कर दीजिए और जो जो स्टेप्स मैंने बताए हैं आप फॉलो करना शुरू कर दीजिए। यकीन मानिए आप मैजिक देखना शुरू कर देंगे। आपको जो है खुद लगने लगेगा कि मैंने कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, आपको खुद एहसास होगा कि मैंने ये ये चीज़ें कवर कर ली, बस इतना बाकी है। इतना अगर मैंने और कवर कर लिया तो फिर एग्ज़ाम से पास होने में मुझे कोई नहीं रोक सकता, ऑफिसर बनने से मुझे कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ट्राई करिए। उम्मीद करता हूँ आज की चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। अगर कुछ चीज़ समझ में नहीं आई, कुछ दिक्कत आपको लग रही है, तो ये हमारी ईमेल आईडी है U P triple S C lectures online at the rate Gmail dot com. आप इस पर हमसे ईमेल करके कुछ भी पूछ सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। जो लोग नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you.